हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law classes में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो पंजाब कोर्ट एक्ट की हमने सीरीज़ स्टार्ट की थी उसका नेक्स्ट लेक्चर लेकर आई हूँ। इससे पहले का पार्ट आपके अपने चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर इसको देख सकते हैं और हमारे साथ प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। ये पंजाब कोर्ट एक्ट का लेक्चर नंबर 6 होगा। इससे पहले we have discuss till provision number 34। Today we will discuss with section number 35 and further provisions. अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा and also press the bell icon so that आपको रेगुलरली नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें, जिसका जवाब हम एज सून एज पॉसिबल देने की कोशिश करेंगे। पंजाब कोर्ट एक्ट 1918 का एक्ट है भैया। चलिए स्टार्ट करते हैं without wasting the time. Further provisions. और अगर आपको हम इन नोट्स की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारे पब्लिक ग्रुप जो टेलीग्राम ग्रुप है उससे जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ से आप इसको फ्री पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सेक्शन नंबर 36, सेक्शन नंबर 36 क्या बात करता है? Power to fine ministerial officers. ये पावर है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और एनी कोर्ट, या तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या कोई भी कोर्ट जो उसके कंट्रोल में हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के सुपरिटेंडेंस में हो, उसको कि वो किसी भी मिनिस्टेरियल ऑफिसर पर एक मंथ तक की सैलरी, मैक्सिमम फ़ाइन जो है वो भैया कितना है, 1 मंथ की salary, fine not exceeding 1 month salary for the misconduct neglect in the performance of his duty. ठीक है, यहाँ ध्यान रखना जो हमारा प्री का क्वेश्चन बनेगा वो इस एरिया से आपका प्री का क्वेश्चन बनेगा। ये इम्पॉर्टेंट है, सेक्शन नंबर 36 प्री में पूछा गया है, तो please mark it for a pre, important provisions है। एक बात जो, अ, इसका सब सेक्शन 2 कह रहा है कि भैया अगर आप अपील में गए, ठीक है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये, अ, ऑर्डर जो है ये स्टेबल ही रहेगा। ये order on the suo motu या रिवर्स किया जा सकता है by the court, district court in the appeal, it may revise और मॉडिफाई द ऑर्डर। ठीक है भैया, अब आते हैं सेक्शन नंबर 37 पर। 35 जो है अभी रिपील हो चुका है, I forgot to tell. 36 we have discuss, now shift to the 37। 37 क्या कहता है? Delegation of the district जजेस पावर। डेलीगेशन की पावर डिस्ट्रिक्ट जज के पास है with the previous sanction of the high court. तो हमारा जो क्वेश्चन बनेगा वो यहाँ से बनेगा कि किसके पास पावर है और उसको किसकी परमिशन चाहिएगी, प्रीवियस सैंक्शन हाई कोर्ट की रिक्वायर होगी, और वो डेलीगेट कब कब कर सकता है। Delegates is power under section number 33, 34 and 24 of CPC. यहाँ पर ध्यान रखिएगा जो आपका स-, फर्दर प्रोविजंस है वो आपको बता रहा है कि section number 33 and 34 of the Punjab court act and 24 of the CPC. ये जो 33, 34 है ये पंजाब कोर्ट एक्ट है, यहाँ पर Punjab court act add on कर लीजिएगा प्लीज़। और जो इसमें प्रोविजंस को पढ़ते हैं अब, A district judge may, with the previous sanction of the High Court, delegates to any civil judge senior division at the intermediary level. ये वही सिविल जजेस हैं जो हमने सेक्शन नंबर 18 में डिस्कस किए थे, सीनियर सिविल जज, अपर सीनियर सिविल जज, सुपीरियर सीनियर जज और सिविल जज जूनियर डिवीजन के कैडर पर एट द एंट्री लेवल, ठीक है। और जो डेलीगेट होगी पावर वो कन्फर्ड होगी on the district by the section 33। In the district the power conferred on district court by section 33 and 34। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। जो डेलीगेशन की पावर आपकी दी गई है वो दी गई है सेक्शन नंबर 33, सेक्शन नंबर 34 में, जब वो बिजनेस को सेक्शन नंबर 34 में जब वो बिजनेस को डिस्ट्रीब्यूट करता है, और सेक्शन नंबर 33 जब वो कंट्रोल अपना जो है एग्जीक्यूट करता है ऑन द लोअर जुडिशरी। अब आते हैं सेक्शन नंबर 38, अपील फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट जज और द एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज। भैया अपील जो है आपकी डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज से सीधा हाई कोर्ट में जाएगी। If the matter is presented to the additional district judge and is disposed of by the district judge, shall lie to the High Court. यहाँ ध्यान रखिएगा जो एडीजे के फंक्शंस है ना वो एक, अ, ऐसे ही परफॉर्म किए जाएँगे। जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर, कि वो एज अ डीजे और उनके पास भी जो आप अपील फाइल करेंगे that appeal will be no go to high court. इसमें एक केस लॉ का है Kuldeep Singh versus state of Punjab, very much important case law, इसको प्लीज़ मार्क कर लीजिएगा फॉर प्रीलिम्स। एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, वो अपील आपकी डिस्ट्रिक्ट जज से एडीजे से किसी भी ऑर्डर और किसी भी डिक्री दोनों की अपील जो है हाई कोर्ट में ही जाएगी, shall lie to the high court, चाहे वो आप डिक्री है चाहे वो आपका ऑर्डर है। आप अगर डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज से अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी appeal shall would lie to the high court. Kuldeep Singh वाला केस जो है वो आपको करना है, that is important case law. अब आते हैं section number 39, appeal from the civil जज सीनियर डिवीजन, डिवीजन एंड द सिविल जज जूनियर डिवीजन। एक बात मैं आप लोगों को फिर से रिपीट कर दूं इन दिस लेक्चर दैट जो आपकी पंजाब कोर्ट एक्ट है इसमें आपको हरियाणा स्पेसिफिक प्रोविजंस को ही करना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अपील फ्रॉम द सिविल जज सीनियर डिवीजन एंड द सिविल जज जूनियर डिवीजन। भैया डिस्ट्रिक्ट जज की अपील दे रखी थी 38 में, 39 में हम डिस्कस करेंगे अपील फ्रॉम द सिविल जज के बारे में। अपील किसके पास जाएगी? एक हरारकी है जो यहाँ से हरारकी पता लगती है, सिविल जज, डिस्ट्रिक्ट जज, हाई कोर्ट, ठीक है। तो भैया डिस्ट्रिक्ट जज की अगर हाई कोर्ट के पास जाएगी तो सिविल जज की आपकी किसके पास जाएगी? डिस्ट्रिक्ट जज के पास। और इसमें जो बैरक में प्रोविजंस दे रखे हैं फॉर द सीनियर सिविल जज, अपर सीनियर जज at the intermediary level and the junior division cadre at the entry level, वही है जो आपके सेक्शन नंबर 18 में we have discussed. Sub section 2 पे आते हैं जो बात करता है such appeal must be heard either by the district जज और द एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज। जो अपील जाएगी वो या तो डिस्ट्रिक्ट जज द्वारा सुनी जाएगी या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज द्वारा सुनी जाएगी। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के पास भी सेम पावर्स हैं भैया। सब सेक्शन 3 पे आते हैं, यहाँ पर क्या कहता है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज may hear appeal only as directed by the high court as make over to the him by the district court of that district. भैया एक चीज़ का स्पेसिफिकली ध्यान रखना, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज जब ही अपील को सुन सकता है जब या तो उसके पास केस जो है मेक ओवर होके आया, मेक ओवर किया गया है, या केस जो है हाई कोर्ट के द्वारा उसको डायरेक्ट किया गया है, ठीक है। ये दोनों conditions, these two conditions are very much important, please इनको मार्क ऑन कर लीजिएगा कि कब, जब केस आया है आपका बाय द मेक ओवर या आपका केस आया है by the direction of the high court. Subsection 4 पे आते हैं, all appending appeals pending in the high court from the order and decree of the civil जज shall be transferred to the district जज। क्यों? क्योंकि ये ओरिजिनल टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन की बात करता है। बैक टू द प्रोविजंस, यहाँ पर हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो पेक्यूनरी ज्यूरिसडिक्शन है, मतलब जो value of the original suit है उसको कंसिडर ना करते हुए डायरेक्ट अगर आपने अपील भैया भेज दी है सिविल जज सीनियर डिवीजन कैडर से, आपने डायरेक्ट अपील जो है हाई कोर्ट में डाल दी है and that is the pending, तो हाई कोर्ट क्या करेगा, उस अपील को ट्रांसफर कर देगा टू द डिस्ट्रिक्ट जज exercising the ordinary territorial jurisdiction subject to the irrespective of the value of the original suit. मतलब ओरिजिनल सूट की वैल्यू का कोई कंसिडर नहीं करेगा, वो, वो सूट को ट्रांसफर कर देगा डिस्ट्रिक्ट जज के पास। अब आते हैं सबसेक्शन 5 पर। सबसेक्शन 5 क्या कहता है, हाई कोर्ट में by the order direct that appeal pending before the district जज High court के पास अगर कोई भी अपील जो है हाई वो डायरेक्ट ऑर्डर डाल सकती है कि हाई कोर्ट में by the order direct that appeal pending before district court के कोई भी अपील जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास पेंडिंग है वो किसी भी सिविल जज के द्वारा सुनी जाए, ठीक है। वो सिविल जज एट द इंटरमीडिएटरी लेवल और एट द एंट्री लेवल, ये दोनों टाइप्स के सिविल जजेस की बात यहाँ पर कर रहा है। इसमें ध्यान रखिएगा, एक नोट डाल लीजिएगा, सिविल जजेस are not empowered to dispose of the case under its appeal authority. भैया सिविल जज के पास कोई भी पावर नहीं है कि वो एप्लीकेशन को या जो अपील है उसको डिस्पोज ऑफ करे, बट वो ऐसा कर सकता है if that directions जो है हाई कोर्ट के द्वारा या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा उसको दिया जाता है तो ही। He is subject to the direction of the high court and the district court. और जब वो उस मैटर को डील कर रहा है तो उसको ऐसा कंसिडर किया जाएगा that he that court civil जज वाली court is a district court, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आज के लेक्चर को यहीं एंड करते हैं। Soon within two coming lectures we will sum up with this act also, ठीक है। उसके बाद हम आप बताइएगा कौन से एक्ट शुरू करें। अगर आपको इसके नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे पब्लिक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, at Bhardwaj law classes Telegram का पब्लिक ग्रुप है, आपको फ्री पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी वहाँ से। प्लस अगर आपको कोई क्वेरी है regarding the Haryana crash course which we are starting, तो आप दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके क्वेरी ले सकते हैं और हमारे ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। जो क्रैश कोर्स की फ़ीस है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ होगी और ये दो इंस्टॉलमेंट में दी जा सकती है। गूगल मीट क्लासेस होंगी, ये one one to one interaction होगा, डेली बेसिस पर आपकी गूगल मीट पर क्लासेस ली जाएंगी। अगर आपको के साथ जुड़ना है तो आप दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके क्वेरी ले सकते हैं। नंबर है 8377032873। Thank you, all the best. Next video आए तब तक साथ बनाए रखिएगा, पढ़ते रखिएगा। और आपको क्या करना है, चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है and also press the bell icon so that आपको रेगुलरली नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और at the end of the day पढ़ाई हमारे काम आएगी भैया, तो पढ़ लो, पढ़ने से ही हमें हमारी मंजिल मिलेगी। Thank you, all the best.